क्या आपके फोन पर लगातार ऐसे मैसेजेस आते हैं कि आपको इतने इनाम की राशि मिल गई है, या आपके पेरेंट्स को कभी फोन आता है कि वो करोड़ों जीत गए हैं? केवल एक एसएमएस बताइए, कोड बताइए और आप लाखों रुपए आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। ऐसे साइबर क्राइम इंडिया में बढ़ते ही जा रहे हैं। लगातार बढ़ती हुई प्रॉब्लम को देखते हुए और यहां तक कि जॉब्स के लालच में लोगों को गुलाम बनाने की, साइबर स्लेवरी तक करवाने की चीजें सामने आई है और उसी को लेकर आया है सामने एक खुलासा, जिसके अंदर इंडिया के जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है उन्होंने कहा है कि वो लगभग 2.17 crore connections को बंद करेंगे, यानी 2 करोड़ से भी ज्यादा Mobile Connections बंद किए जाएंगे। क्योंकि Telecom Ministry को पता लगा है एक रिपोर्ट के थ्रू भी और पहले आती लगातार न्यूज के थ्रू भी कि कैसे फ्रॉड, स्कैम और इवन डिजिटल स्लेवरी तक की जा रही है। और इस खेल में केवल इंडिया में बैठे कुछ लोग नहीं बल्कि इंडिया से बाहर के देशों का भी इन्वॉल्वमेंट है और किस तरह इंडियन लोगों को बाहर बुलाया जाता है काम करने के लिए, उसके बाद उन्हें वहां पर साइबर स्लेवरी करवाई जाती है, उनसे काम करवाया जाता है, उनसे मजबूरन पैसे देकर या फिर जबरदस्ती स्कैम करवाया जाता है इंडियन लोगों के साथ। क्योंकि अगर आपको कोई कोरिया से, जापान से फोन करेगा तो आपको पता लग जाएगा इंडियन नहीं है। तो इंडियंस के साथ स्कैम करने के लिए इंडिया से लोग बुलाए जाते हैं, उनके नंबर्स यूज किए जाते हैं। कई सारे ऐसे फोन नंबर्स हैं जो स्पेसिफिकली इस चीज के लिए यूज होते हैं। इन सब के बाद अब इन्हें रोकना बहुत जरूरी हो गया, क्योंकि जैसे जैसे भारत एक डिजिटल इकोनॉमी बनती जा रही है वहां ये समस्याएं बढ़ती ही चली जाएंगी। तो आइए जानते हैं इस चीज के बारे में, आखिर क्यों Telecom Ministry को एक कदम उठाना पड़ा जहां 2 करोड़ से भी ज्यादा फोन कनेक्शंस बंद कर दिए जाएंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि आपका भी नंबर के उनमें से एक ना हो जो बंद हो जाए। तो हालांकि आप केवाईसी कंप्लीट करके उसको दोबारा स्टार्ट भी करा सकते हैं, पर चलिए जानते हैं इसके बारे में डिटेल में असल में कहानी क्या है। देखिए, कहानी यह है कि भारत की Telecom Ministry है। Telecom Ministry का मुख्य काम यह होता है कि जो भी मोबाइल फोन्स या इससे रिलेटेड जो भी कंसर्न्स हैं उसका ख्याल रखना। और पिछले कुछ समय से लगातार भारत में खबरें आई जहां भारतीय लोगों को साइबर स्लेवरी में इस्तेमाल किया जाने लग गया। साइबर स्लेवरी क्या होती है कि मान लो आपको पता लगा कि आपको एक जॉब मिल रही है कंबोडिया में या फिर थाईलैंड में या लाओस में, और वहां आपको डिजिटल मैनेजर या फिर कोई एक्सपर्ट की तरह बुलाया जा रहा है। आप वहां जाएंगे और वहां जाने के बाद ही आपके पासपोर्ट रख लिए जाएंगे और आपसे जबरदस्ती काम करवाया जाएगा एक ऐसी कंपनी में जिसका काम होगा केवल स्कैम करना लोगों को। इंडिया में बैठे लोगों को इंटरनेशनल कॉल्स आएंगे ऑन व्हाट्सएप या फिर ऑन their normal phones. उन फोन्स को जैसे कोई उठाता है तो उनके साथ स्कैम करने की कोशिश की जाती है। ये बात उजागर तब हुई जब एक सरकारी ऑफिसर से लगभग 60 लाख रुपए तक ठग लिए गए और उन्होंने कंप्लेन की, तो उसके बाद पता लगा कि भारत से बाहर के देशों में भी लोगों को जो भारतीय हैं उन्हें बुलाया जाता है, उनका पासपोर्ट रख लिया जाता है, उन्हें किसी और नाम से बुलाया जाता है कि भाई आप डिजिटल एक्सपर्ट का काम करेंगे, आप टेलीकम्युनिकेशन ऑफिसर का काम करेंगे, और वहां पर उन्हें जबरदस्ती पकड़ के उनसे फिर स्कैम का काम करवाया जाता है। और ये हुआ था कंबोडिया में, जहां 14 इंडियंस को वहां से रेस्क्यू किया गया था, बाद में जो घर आ भी गए थे।
और इसी तरह से ओवरऑल देखा जाए तो इवन कंबोडिया जैसा देश, Cambodia, Laos, South East Asia में स्थित दो छोटे छोटे देश हैं, वहां लगभग पांच हजार से भी ज्यादा भारतीयों को इस तरह से उनसे स्लेवरी कराई जा रही है, उन्हें बंदी बना के रखा गया है, जिसके तहत वो केवल करते क्या है तो उनका काम है इंडिया में लोगों को स्कैम करना, और उन्हें इंडिया से बुलाया जाता है लालच देके, और फिर जॉब का लालच ऑब्वियसली जो उन्हें लगता है सही है। तो इसीलिए जो भारत की फॉरेन मिनिस्ट्री है, एमईए है, उन्होंने बोला भी था कि अगर आपको बाहर जॉब मिल रही है तो जो एमईए ऑथराइज्ड लोग हैं, जो एमईए ऑथराइज्ड डीलर्स हैं, आप उनके थ्रू ही जॉब्स पे जाएं, अदरवाइज आपके साथ ऐसा फ्रॉड हो सकता है कि आपका पासपोर्ट जब्त कर लिया जाए और आपको इलीगल एक्टिविटीज में यूज किया जाए। अब इसमें ये फोन कनेक्शंस का क्या चक्कर है? अब देखिए, इतने सारे लोग जो भारत से हैं उन्हें बुलाया जाता है और उनसे साइबर फ्रॉड करवाया जाता है, उनसे साइबर, उनसे डिजिटल स्लेवरी कराई जाती है। लेकिन जो कॉल्स यूज होते हैं, कॉल्स आपके फोन पर आप देखेंगे कुछ टाइम तक व्हाट्सएप से ऐसे कॉल आते थे, अब ये देखा जाने लग गया है कि नॉर्मल फोन नंबर्स भी इस्तेमाल होने लग गए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी डेथ हो जाती है या जो नया फोन नंबर ले लेते हैं या फिर फोन में कुछ ग्लिच आ गया और दोबारा उसी डॉक्यूमेंट से किसी ने वो नंबर एक्टिवेट करवा लिया, तो एक ही डॉक्यूमेंट से कई सारे फोन नंबर्स एक्टिवेट कर दिए जाते हैं। तो डॉक्यूमेंट फ्रॉड बहुत ज्यादा हो रहे हैं और इसकी वजह से सरकार को पता लगा कि फ्रॉडुलेंट कनेक्शन बहुत ज्यादा है। 17 मिलियन फ्रॉडुलेंट कनेक्शंस पहले ही ऑलरेडी बंद हो चुके हैं, 2 करोड़ और बंद होने वाले हैं, और ये सब समस्याएं कंसिस्टेंटली बढ़ रही हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि पहला, जो मोबाइल हैंडसेट होते हैं लोग लगातार उसको बदलते हैं और कभी-कभार वो अपने पुराने हैंडसेट को बिल्कुल कहीं फेंक दिया या किसी को सस्ते दर में बेच दिया और फिर वो वहां से निकलते हैं या फिर चोरी हो गए मोबाइल हैंडसेट्स, तो उन फोन्स का इस्तेमाल लगातार किया जाता है या उन नंबर्स का इस्तेमाल लगातार किया जाता है टू स्कैम पीपल। अब होता ही है कि किसी गरीब आदमी का फोन मान लो चोरी हो गया, या कोई अमीर आदमी है उसका फोन कहीं गिर गया और उन्होंने ऐसे ही कंप्लेन करना मुनासिब ना समझा या उनको अवेयरनेस ना हो कि किस तरह इसके बारे में कंप्लेन की जाती है या कंप्लेन प्रोसेस ना हुई हो, या फिर उनके डॉक्यूमेंट किसी और के पास हो। पहले तो लोग डॉक्यूमेंट नॉर्मली किसी को भी दे दिया करते थे, वो उनके नाम से कनेक्शन एक्टिवेट कराया करते थे। अब एक ही टेलीफोन, एक ही फोन नंबर के थ्रू या एक ही आधार कार्ड के थ्रू मल्टीपल कनेक्शंस चल रहे हैं, जबकि उस व्यक्ति को पता भी नहीं है कि उस व्यक्ति के आईडी कार्ड पर कितने फोन कनेक्शंस हैं। अगर मैं आपसे आज पूछूं आपके मोबाइल फोन्स पर कितने कनेक्शंस हैं, तो मैं श्योर हूं कि आपको नहीं पता होगा, क्योंकि नॉर्मली लोग ज्यादातर चेक नहीं करते। इसकी कमी की वजह से भी कंसिस्टेंटली ऐसे फ्रॉड फोन नंबर्स यूज किए जाते हैं, जिनका इस्तेमाल फिर बाद में मोबाइल फोन पर स्कैम करने के लिए, लगातार फिशिंग करने के लिए, डेटा चोरी करने के लिए, उन, उनके साथ ठगी करने के लिए किया जाता है। और इसीलिए जो साइबर डिपार्टमेंट है और जो डीओटी है, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, इन्होंने मोबाइल डिवाइसेस को भी ब्लॉक किया है। लगभग एक लाख से भी ज़्यादा मोबाइल डिवाइसेस को ब्लॉक किया गया। मोबाइल डिवाइसेस का हर जो मोबाइल डिवाइस होता है उसका जो हर सिम आप यूज़ करते हैं उसके ऊपर एक I M E I number होता है, जिसके तहत उस डिवाइस को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। ये लगभग उसका एक आईडी कार्ड जैसा हो गया, जहां से हर सिम का एक डिफरेंट I M I number होता है। और जैसे ही कोई मोबाइल फ़ोन I M I number जिसमें अलग है या जो भी I am I number उसका है वो कहीं भी फ्रॉड करता पकड़ा जाए तो उसको फिर बंद किया जा सकता है। और वही कर रही है डीओटी की जिन नंबर्स के बारे में भी उन्हें पता लग रहा है या जो I am I numbers उन्हें लग रहा है फॉल्स डॉक्यूमेंट के ऊपर हैं, जिसके लिए खास तौर पे एआई का सहारा लिया गया था और करोड़ों नंबर्स को छांटा गया था कि जो उन्हें पता लगा था कि जो इलीगल डॉक्यूमेंट्स पे चल रहे हैं या फिर ऐसे डॉक्यूमेंट्स पे चल रहे हैं जो कि एक ही नम-, एक ही डॉक्यूमेंट से कई सारे नंबर्स लिए गए हैं और उस व्यक्ति को पता भी नहीं है। इसके अलावा हैंडसेट्स को ब्लॉक किया गया है कंसिस्टेंटली, तो कि साइबर सिक्योरिटी बढ़ाई जाए, साइबर अटैक्स कम किए जा सकें। और ये सब हो रहा है, इसके लिए गवर्नमेंट ने लगातार अपने मेजर्स भी निकाले हैं। जैसे संचार सखी पोर्टल है जिस पर जाकर एक व्यक्ति जो भी उनके शिकायतें हैं वो दर्ज कर सकते हैं, क्योंकि होता ही है कि आपका फ़ोन चोरी हो गया, नंबर बंद करवाना है तो उसका प्रोसीजर बहुत लंबा है। अगर कई जगह आपको एफआईआर करानी पड़ती है और ये बात डीओटी को पता थी, उसी को ध्यान में रखते हुए मिनिस्ट्री ने स्पेसिफिकली संचार सखी नाम का पोर्टल स्टार्ट किया, जिसके तहत आप जाके अपनी कंप्लेन लिख सकते हैं। फ़ोन अगर आपका नंबर चोरी हो चुका है या चीज़ें आपको ब्लॉक करवानी है वो करवा सकते हैं। इसके अलावा केवल मोबाइल फ़ोन या मोबाइल नंबर्स की कहानी नहीं है, एक और समस्या है कि व्हाट्सएप पर अक्सर लोगों को इंटरनेशनल कॉल्स आते हैं और वो इंटरनेशनल कॉल्स सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि वो आपसे पैसा ऐंठ सके या आपको ठग सके। कभी केबीसी के नाम पर, कौन बनेगा करोड़पति के नाम पर मैसेजेस आते हैं कि आपने इतने पैसे जीत लिए। कभी कॉल आते हैं कि आपको एक लॉटरी लगी है। कभी कॉल आते हैं कि भाई मैं फलाने जगह से एक पुलिस ऑफिसर बोल रहा हूँ और आप, आप इतने पैसे ट्रांसफर कर दें वरना आपकी किसी रिश्तेदार को जेल हो सकती है या किसी को हम पकड़ लेंगे। इस तरह की लगातार कॉल्स आना, वो भी व्हाट्सएप पर और या फिर इंटरनेशनल नंबर से लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। तो उसका ध्यान में रखते हुए भी स्पैम कॉल्स को लेकर भी एक पोर्टल लॉन्च किया गया गवर्नमेंट के द्वारा, जिसका नाम था चक्षु पोर्टल। चक्षु पोर्टल के अंदर जो भी आपके साथ साइबर फ्रॉड होते हैं आप उसको रिपोर्ट कर सकते हो। चक्षु पोर्टल बहुत एक अहम, अहम पहल है मिनिस्ट्री ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की, जिसके तहत आपको अगर कोई भी ऐसा कॉल आ रहा है व्हाट्सएप पे इंटरनेशनल नंबर से तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये स्पेसिफिकली व्हाट्सएप से, एसएमएस थे, कहीं से भी फाइनेंशियल फ्रॉड या फेक कस्टमर सर्विस या केवाईसी के लिए बोला गया, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये चक्षु पोर्टल लॉन्च किया गया है। आप भी जाकर संचार साथी डॉट कॉम पर जाकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। संचार साथी ऑलरेडी एक ऐसी पहल है जिसके तहत जो आम व्यक्ति है वो अवेयर हो सकेगी उसके साथ अगर कोई फ्रॉड होगा या उसका फोन खो गया या उसको नंबर बंद करवाना है या कोई भी दिक्कतें आए तो वो उसको रिपोर्ट कर पाए, क्योंकि भारतीय सरकार को पता लगा है कि लगातार ऐसी खबरें बढ़ती ही जा रही हैं। अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो आपको संचार साथी की वेबसाइट पर जाना है, Sanchar Saathi dot G O V dot in.
slash S F C, जहां पर आप रिपोर्ट कर सकते हैं, कंटिन्यू फॉर रिपोर्टिंग। उसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस के को वेरीफाई करना पड़ेगा ओटीपी के थ्रू। उसके बाद अपनी कंप्लेन आप वहां दर्ज कर सकते हैं। और जो भी केवाईसी इश्यूज हैं या फेक कस्टमर केयर की आपके कॉल लग रहे हैं, या फिर आपके साथ ऑनलाइन लॉटरी जॉब वगैरह की कोई भी दिक्कत है, या फिर सेक्सटॉर्शन की बात हो रही है, या फिर आपको मैसेज आ रहे हैं जिसमें लिंक्स हैं जो आपको ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप जाके चक्षु पोर्टल पर से रिपोर्ट कर सकते हैं। चक्षु पोर्टल असल में संचार साथी पर ही अवेलेबल है। Sanchar Saathi is a website. Sanchar Saathi का इस्तेमाल आप करिए और अपने आप को सतर्क रखिए ऐसे किसी भी काम से। जब भी आपको कभी ऐसी जगह बुलाया जाए, कोई भी ऐसा कॉल आए जहां पर बात की जा रही हो कि आप इतने करोड़ रुपए जीत रहे हैं, या फिर जरूरी है कि आप खुद को सिक्योर करें, तो संचार साथी की हम बात करें या फिर हम चक्षु पोर्टल की बात करें, ऐसे कदम हमें सिक्योर बनाते हैं। और बहुत जरूरी हो जाता है कि ऐसे पोर्टल्स का इस्तेमाल किया जाए to ensure our own safety. अगर हम अपनी सेफ्टी का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम कभी भी सिक्योर नहीं हो पाएंगे। और इसी के तहत लिया गया कदम है जिसके अंतर्गत सरकार ने बोला है कि सबसे पहले जो भी ऐसे फ्रॉड फोन नंबर्स हैं, जो भी ऐसे फ्रॉड मोबाइल हैंडसेट्स हैं, जितना हो सके गवर्नमेंट उनको ट्रैक करेगी, उनको ब्लॉक करेगी। ऑलरेडी आईएमईआई नंबर के थ्रू कई सारे फोन नंबर जो है वो ट्रैक किए जा रहे हैं, कई सारे फोन नंबर्स आइडेंटिफाई किए जा रहे हैं जिनको लगातार ब्लॉक किया जा रहा है, एआई का सहारा इसमें लिया जा रहा है और करोड़ों नंबर अभी और डिसकंटिन्यू होंगे। और यहाँ पर जरूरत गवर्नमेंट को एक और है कि वो साइबर स्लेवरी को भी रोके, और साइबर स्लेवरी रोकने के लिए बहुत जरूरी है कि हम और आप भी अपने आप को प्रिपेयर करें कि कैसे हम साइबर स्लेवरी के जाल में ना फंसे। कोई भी इंटरनेशनल नंबर से कॉल आए तो उसको नॉर्मली ना उठाए। अगर आपको कॉल की उम्मीद नहीं है तो अक्सर वो फ्रॉड होते हैं। अगर आप उठा रहे हैं तो ऐसा कोई कदम ना उठाए जो आपको कहा जा रहा हो। कंसिस्टेंटली अब तो प्लस नाइन वन का इस्तेमाल, जो भारत का कोड है, भारत के फोन नंबर के कोड होते हैं प्लस नाइन वन। अगर आपको फोन इस नंबर से आ रहा है तो यानी वो इंडिया से फोन आ रहा है। इसके अलावा अगर कोई और नंबर है, पहला दो, पहले दो नंबर प्लस नाइन वन के अलावा कोई और है, तो इसका मतलब आपको बाहर से कॉल आ रही है। और कोई भी वादा लॉटरी का, इनाम का, पैसे का कभी भी मोबाइल फोन के थ्रू नहीं किया जाता। तो वो सब एक जाल होता है और इस जाल को समझना हमारी जिम्मेदारी है और कभी भी इस पर विश्वास ना करना ये हमारी जिम्मेदारी है। व्हाट्सएप पे कभी वीडियो कॉल का आंसर ना देना, क्योंकि व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल्स के थ्रू सेक्सटॉर्शन किया जाता है, स्क्रीनशॉट ले ली जाती है और बाद में लोगों को मजबूर किया जाता है कि देखिए हमारे पास स्क्रीनशॉट है कि आप ऐसी वीडियोस देखते हैं, अगर आप पैसे नहीं देंगे तो आप पर हम केस कर देंगे या इसको पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डाल देंगे, सोशल मीडिया पर डाल देंगे। इसलिए बहुत जरूरी है कभी भी वीडियो कॉल एक्सेप्ट ना करें अजनबी नंबर से, कभी भी इंटरनेशनल नंबर से बिना पड़ताल के फोन रिसीव ना करें और अपने आप को इस तरह की साइबर स्लेवरी में जाने से हमेशा के लिए बचाएं। सरकार भी कदम उठा रही है और ये हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम ऐसे किसी भी जाल में ना फंसे, खुद को सिक्योर करें। तो ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching Gyankosh and have a nice day.